नमस्ते बच्चों DAV MOIL Public School online कक्षा में आप सभी नन्हे मुन्नों का मैं आपकी अध्यापिका कीर्ति सेलोकर सहर्ष स्वागत करती हूँ। तो बच्चों, आज हम नैतिक शिक्षा इस विषय में पाठ ग्यारहवा पढ़ने जा रहे हैं। इस पाठ का नाम है गुरु नानक देव। इस पाठ का भाग पहला हम आज पढ़ेंगे। तो प्यारे बच्चों, ये चित्र आपने इसके पहले भी कहीं देखा होगा। हाँ, जरूर देखा है। इन महान हस्ती का नाम है श्री गुरु नानक देव जी। ये सिख मत के प्रथम गुरु है। हम पाठ पढ़ना प्रारंभ करते हैं। गुरु नानक देव जी सिख मत के प्रथम गुरु है। इनका जन्म पंजाब के एक वेदी वंश में हुआ था। वेदी का सामान्य अर्थ चबूतरा है। पुराने समय में धार्मिक भावना वाले लोग अपने भवन में वेद पठन के लिए एक और ऊंचा स्थान बनवा लेते थे और इस पवित्र स्थान पर बैठकर यज्ञ, हवन और वेद पाठ किया करते थे। ऐसी परंपरा वाला वंश वेदी वंश या वेदी कुल कहलाता था। तलवंडी ग्राम ननकाना साहब के मेहता कालूराम वेदी वंश के ही एक उज्जवल रत्न थे। उनकी पत्नी का नाम तृप्ता देवी था। इसी सौभाग्यशाली धार्मिक गृहस्थ को वह पुत्र रत्न प्राप्त हुआ जो आगे चलकर गुरु नानक देव के नाम से प्रसिद्ध हुआ। तो बच्चों, ये जो गुरु नानक देव जी है, ये सिख मत के, सिख धर्म के प्रथम गुरु है और इनका जन्म पंजाब के अनेक वंशों में एक जो प्रसिद्ध वंश वेदी वंश है, उस वंश में हुआ था। और वेदी का सामान्य अर्थ है चबूतरा। पुराने समय में धार्मिक भावना वाले लोग अपने भवन में वेद पाठ के लिए एक ऊंचा स्थान बनवा लेते थे और इस पवित्र स्थान पर बैठकर यज्ञ हवन करवाते थे। और ऐसी परंपरा वाला वंश जो कि अपने घर के सामने एक चबूतरा रखता है, उसमें बैठ के यज्ञ हवन करता है, ऐसे वंश को पंजाब में वेदी वंश कहा जाता था। और ऐसे ही वेदी वंश में ननकाना साहब कालूराम वेदी वंश के ही ये पुत्र थे। बालक नानक जन्म से ही भक्ति का संस्कार लेकर पैदा हुए थे। जब दूसरे बच्चे खेल कूद में आनंद लेते थे, तब नानक एक और बैठकर भगवान का नाम जपा करते थे। पिता उन्हें गौ चराने भेजते तो वे जंगल में चले जाते। वही वे भगवान के ध्यान में इतने मस्त हो जाते कि गौओं को पराई फसल खाने से रोकने का भी ध्यान न रहता। बच्चों, जब बालक नानक देव जी छोटे थे तभी से उनके मन में भक्ति का संस्कार था। वे भक्ति का संस्कार लेकर ही पैदा हुए थे। जब बचपन में दूसरे बच्चे खेल कूद में मग्न थे, तब नानक जी एक तरफ बैठकर भगवान का नाम जपा करते थे। उन्हें पिता गाय चराने भेजते तो वे भगवान की भक्ति में इतने लीन हो जाते कि गौओं को पराई फसल खाने से रोकने का ध्यान भी उनको नहीं रहता था। एक बार पिता ने उन्हें कुछ रुपए देकर कहा कि शहर जाकर कोई ऐसा सच्चा सौदा लाओ जिससे लाभ ही लाभ हो, हानि नहीं। नानक के मार्ग में कुछ भूखे साधु मिल गए। उन रुपयों से उन्होंने उन साधुओं को भरपेट भोजन खिलाया। घर लौटकर उन्होंने पिताजी से कह दिया कि मैं ऐसा सच्चा सौदा करके आया हूँ जिसमें लाभ ही है, हानि नहीं। तो एक बार क्या हुआ बच्चों, नानक जी के पिताजी ने उन्हें कुछ रुपए दिए और कहा कि शहर जाओ और ऐसा कोई सौदा करके लाओ जिसमें हमें लाभ ही लाभ हो जाए, हानि नहीं होनी चाहिए। नानक जी जब बाजार के रास्ते में थे तब उन्हें कुछ साधु दिखे। उन्होंने उन पैसों से उन साधुओं को भोजन करवाया और, और घर लौटकर पिताजी को बताया कि मैं कुछ ऐसा सौदा करके लाया हूँ जिनमें हमें लाभ ही लाभ है। गुरु नानक देव इस पाठ का अगला भाग हम अगली ऑनलाइन कक्षा में पढ़ेंगे। धन्यवाद।